शिमला में हिमाचल का पहला साइबर डाटा सेंटर एनसीआरबी पोर्टल से जोड़ा साइबर हेल्पलाइन नंबर 1930। जल्द होगा शुभारंभ। ठगी के मामलों में 11 प्रतिशत बढ़ी रिकवरी। राजधानी शिमला के साइबर सैल में प्रदेश का पहला साइबर डाटा सेंटर बनाया गया है। जल्द ही इस साइबर स्टेशन वन डाटा सेंटर का शुभारंभ किया जाएगा। साइबर सैल में डाटा सेंटर बनने कम समय में साइबर क्राइम की शिकायतें निपटाने में मदद मिलेगी। साइबर स्टेशन वन डाटा सेंटर के पहले फेस में 12 से 15 डाटा एंटी स्टेशन बनाए जाएंगे। साइबर स्टेशन वन डाटा सेंटर में दो पुलिसकर्मी लोगों की शिकायतें सुनेंगे। फोन कॉल के साथ साथ ही पीड़ित लोगों की पूरी शिकायत दर्ज की जाएगी। साइबर स्टेशन वन डेटा सेंटर में एक एनजीओ रैंक का अधिकारी टीम लीडर के रूप में सेवाएं देंगे। इसके अलावा एसपी कार्यालय डैश बोर्ड के माध्यम से 24 घंटे डाटा एंटी स्टेशन नजर रख सकेंगे। प्रदेश में ट्रोल फ्री साइबर हेल्पलाइन नंबर पर 24 घंटे में कभी भी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। प्रदेश भर से ट्रोल फ्री साइबर हेल्पलाइन नंबर पर रोजान 250 से अधिक शिकायतें दर्ज कर जा रही हैं। साइबर सैल का ये हेल्पलाइन नंबर 1930 एनसीआरबी पोर्टल से 29 जुलाई को इंटीग्रेटेड किया गया है। प्रदेश में साइबर ठगी के मामलों में रिकवरी दर तीन प्रतिशत से बढ़कर 11 प्रतिशत पहुंच गई है। प्रदेश में साइबर ठगी के मामलों में दो माह में आठ करोड़ सोलह लाख रुपए की राशि लोगों से शातिरों ने ठगी है। साइबर सैल की टीम ने इसमें से सतासी लाख रुपए की राशि रिकवर कर ली है। राज्य में कम समय में निपटेंगे साइबर क्राइम संबंधी case. DIG साइबर crime Mohit Chawla का कहना है कि साइबर सैल में प्रदेश का पहला साइबर डाटा सेंटर स्थापित किया जा रहा है। इसमें तीन सीरीज में पुलिस कर्मियों की ट्रेनिंग करवाई जाएगी।
आप देख रहे हैं नेशन न्यूज। देश और दुनिया की हर खबर के लिए जुड़े रहे नेशन न्यूज से। पल पल की खबर आप तक पहुंचे, नेशन न्यूज को सब्सक्राइब करना न भूलें। नेशन न्यूज में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों में शेयर करें ताकि आप आने वाली हर खबर तक पहुंच सकें।